गोंदिया जिले में लगातार हो रही बारिश से अतिवृष्टि हुई है और फसलों का बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। किसानों की फसलों का जल्द ही पंचनामा कर ज्यादा से ज्यादा नुकसान भरपाई शासन करे। साथ ही रासायनिक खेतों का कृत्रिम तुटवड़ा करने वालों पर कठोर कार्रवाई की जाए। जिले के ग्रामीण और शहरी इलाकों में अनेक मकान क्षतिग्रस्त हुए हैं। साथ ही पानी के भाव में जनहानि और पशुहानि हुई है। इस हेतु शीघ्र शासन अधिक से अधिक मुआवजा दे। गंदगी और अव्यवस्था के चलते बड़े पैमाने पर बीमारियों का प्रकोप बढ़ रहा है। ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के शासकीय दवाखानों में स्थिति गंभीर है। दवा उपलब्ध नहीं है। डॉक्टर और स्टाफ की कमी से सामान्य लोगों को इलाज के लिए परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस पर भी नागरिकों में तीव्र नाराजगी है। शहरों में गंदगी, रोड रास्तों पर गड्ढे पड़े हैं, स्ट्रीट लाइट बंद पड़े हैं। इससे अप्रासंगिक एवं अपघात होने की संभावनाएं बढ़ी हैं। इस कठिन समय में शासन द्वारा अन्नधान्य व जीवन आवश्यक वस्तुओं पर जीएसटी लगाई गई, उसे तत्काल रद्द करें। नियमित कर्ज चुकाने वाले किसानों को प्रोत्साहन पर मंजूर पचास हजार की राशि त्वरित वितरित की जाए। साथ ही किसानों का रबी की फसल का पूरा धान आधारभूत कीमत में खरीदी हो, यह भी निवेदन किया गया है। पूर्व परिस्थिति में जिन नागरिकों की मृत्यु हो गई, उनको शीघ्र मुआवजा देने संबंधित आवश्यक कदम उठाए। इन विषयों पर राष्ट्रवादी कांग्रेस का प्रतिनिधि मंडल ने पूर्व विधायक राजेंद्र जैन के नेतृत्व में जिलाधिकारी गोंदिया और मुख्य कार्यकारी अधिकारी गोंदिया से भेंट की और शासन से शीघ्र सुविधा मुहैया कराने की मांग की। इस बाबत राष्ट्रवादी कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल ने जिलाधिकारी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी गोंदिया को निवेदन सौंपा। इस प्रतिनिधि मंडल में पूर्व विधायक राजेंद्र जैन, जिला अध्यक्ष गंगाधर परशुरामकर, देवेंद्र नाथ चौबे, जिला परिषद उपाध्यक्ष यशवंत गणवीर, योगेंद्र भगत, विशाल शेंडे, अशोक सहारे, राजलक्ष्मी तुरकर, केतन तुरकर, सुरेश हर्षे, कल्लू मस्करे, प्रमोद कोसरकर, इकबाल सैयद, वामन गेडाम और अन्य उपस्थित थे। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।